नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यूज़ पीआर। रिया सिन्हा आपके साथ है। न्यूज़ पीआर लगातार आपके मुद्दे को उठाता आ रहा है। कई लोग हमारे कमेंट बॉक्स में आते हैं, अपने मुद्दे को बताते हैं कि उनके साथ क्या-क्या गड़बड़ियां हुई हैं, किसी भी वैकेंसी में निकलती है उसमें क्या गड़बड़ियां होती है, इसके अलावा जो भी प्रक्रियाएं होती है उसमें। एक और मामला सामने आया है, हमें यह भेजा है एक महिला ने, उन्होंने हमारे Whatsapp पे मैसेज किया है और उनके द्वारा यह रिक्वेस्ट किया गया है कि ये वीडियो हम चलाएं। दरअसल ये वीडियो है सिटी मैनेजर पोस्ट के लिए, बिहार सिटी मैनेजर पोस्ट के लिए नियुक्ति के लिए फॉर्म निकाले गए थे 2020 में और सारी प्रक्रियाएं कंप्लीट हो चुकी है, डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन भी हो चुका है 4 फरवरी 2021 को, लेकिन अभी तक इसको लेकर आगे कोई भी अपडेट सामने नहीं आया है। आपको बताएं कि 2020 में जब फर्स्ट वेव आया था कोविड का, उसी time Bihar city manager post के लिए बहाली निकाली गई थी। कुल एक सौ तिरसठ पद थे, पद थे और एमबीए ग्रेजुएट, उसमें एमबीए ग्रेजुएटेड लोगों को शामिल होना था, उनके पास यह एलिजिबिलिटी थी कि वही लोग यह फॉर्म फिल कर सकते थे। फॉर्म फिल अप हुआ, एग्जाम हुआ और उसके बाद आ, सारे प्रोसेस जो है वो कंप्लीट कर लिए गए 4 फरवरी 2021 को। इसके अलावा आपको बताएं कि दिसंबर में जो प्रक्रियाएं थी वो कंप्लीट करा ली गई थी बाकी, और जो भी बचा कुचा था वो फरवरी तक कंप्लीट करा लिया गया था। इसके बाद अभी तक कोई भी अपडेट सामने नहीं आया है। उनका कहना है कि जब वो पहुंचते हैं वहां पर तो वहां लोगों के द्वारा, अधिकारियों के द्वारा यह कहा जाता है कि क्यों नहीं आप किसी और जॉब में स्विच करते हैं, क्यों नहीं आप किसी और चीज़ की तैयारी करते हैं, यानी कि ये तो वेस्ट हो गया। आपको बता दें कि जब तक डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन हुआ था कुल 2000 प्लस लोगों का वेरिफिकेशन करवाया गया था। कुल एक सौ तिरसठ पद ही हैं जिसमें 2000 प्लस लोगों का वेरिफिकेशन हुआ है। तो अभी तक कुछ क्लियर पता नहीं चल पाया है। और जो आप देख सकते हैं एडवर्टीजमेंट आपकी आंखों के सामने है, हमने लगा चलाया है ये स्क्रीन पर आप देख सकते हैं। इसके अलावा ट्वीट्स भी किए गए हैं जो भी अभ्यर्थी हैं उनके द्वारा। इसमें एक ने लिखा है कि BCEC board has released notification advertisement number U D and H slash C T M two thousand twenty slash zero two dated twenty eight zero four twenty twenty for the post of city manager. Document verification was done in February 2021, but till now there is no update regarding joining for the selected candidates in this harsh situation of pandemic. Uh, selected candidates are forced to sit at their houses and earning nothing beside having already selected for job. We are so eager to join, but we don't even have an update regarding joining. Just at least share a date so that at least share a date that so that we can know how long we have to wait. तो ये कुछ मैसेजेस हैं, ट्वीट्स हैं जो किए गए हैं यहाँ के अभ्यर्थियों के द्वारा, जो लोग भी अप्लाई कर रहे थे इनके लिए, और कई सारे कैंडिडेट्स इसमें शामिल हैं। और ऐसी कितनी सारी बहाली प्रक्रियाएं होती हैं जहाँ पर ये सब कुछ चलता है, पता नहीं चल पाता है। तो आप लोगों के कमेंट्स के थ्रू हमें ये पता चला कि सिटी मैनेजर पोस्ट के लिए जो बहाली निकाली गई थी उसमें वो अभी तक कंप्लीट नहीं हो पाई है। तो ये तो 2020 में बहाली निकली थी, 2021।
आ चुका है अगस्त में हम, और फरवरी में निकाली गई थी 2020 में, और अगस्त हो चुका है, तो लगभग डेढ़ साल पूरा हो चुका है और अभी तक कोई भी अपडेट नहीं आया है। तो जो लोग भी हैं इसके लिए हम ज़रूर यह कहेंगे उनसे कि इस पर ध्यान दिया जाए, गवर्नमेंट के द्वारा जो भी पोस्ट के लिए निकाला जाता है। आपको बता दें, जब हमारी उनसे बात हो रही थी तो उन्होंने कहा कि बहुत बुरा लगता है कि हम बिहार में काम करते हैं, एमबीए हैं, और इसके अलावा हमारे हमारी चीज़ों को देखा नहीं जाता और हमें जाने पर यह कहा जाता है कि आप कहीं और जॉब ढूंढ लीजिए। ये किस तरह का कमेंट है हमें समझ नहीं आता, और ये दरख्वास्त करेंगे हम, अगर आप लोग जो भी हैं कंसर्न्ड अधिकारी इस पर ध्यान दें और जो चीज़ें अटकी हुई है उसे पूरा करने की कोशिश करें। लगातार अटकी हुई चीज़ों को हम आगे बढ़ाने की कोशिश करते हैं अपने वीडियोज़ के थ्रू। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, और भी खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ। धन्यवाद।